हेलो स्टूडेंट, मैं सनी आप सभी का kumar classes official के ऑनलाइन पोर्टल पर स्वागत करता हूँ। आज इंपॉर्टेंट सेशन है और हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं एसी सर्किट के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे भी गए हैं कब किसी न किसी एग्जाम में। तो एसी सर्किट यानी प्रत्यावर्ती धारा के सर्किट से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं और D R D O, U P P C L T G two या फिर U P R one T G two या बी एस पी सी एल जो भी निकलेगा एल पी टेक्स्ट सबके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। मगर उससे पहले एक चीज़ तुम लोग से क्वेरी करनी थी कि अगर तुम लोग को आज इस वाले सेशन में कमेंट कर देना कि अगर तुम लोग को लगता है कि जो ये जो फॉन्ट लिखा गया है यानी जो साइज लिखी गई है ये तुम लोग को दिखता है नहीं दिखता, सर ये हल्का है या फिर ज़्यादा डार्क है या फिर ज़्यादा ब्राइट है या कम ब्राइट है, जो भी है तुम लोग कमेंट कर सकते हो कि सर ये जो लिखा जाता है वो समझ में नहीं आता है कि क्या लिखा गया है, ठीक है। तो वो तुम दोगे तो जो फीडबैक दोगे उसी हिसाब से अगले सेशन जो आएँगे उसमें सुधार करने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। तो कमेंट जरूर करना कि सर दिखता है कि नहीं दिखता है, या साफ दिखता है या नहीं दिखता है, ठीक है, या छोटा होता है या सर बड़ा दिखता है ज़्यादा, ठीक है ना, जो भी है कमेंट जरूर करना, क्योंकि प्राइमरी तुम ही लोग हो यार, तुम ही लोग के लिए किया जा रहा है ये सब, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और पहला सेशन ये है, और उससे पहले सेशन पसंद आ गया तो उसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। पहला क्वेश्चन है कि प्रत्यावर्ती विद्युत धारा यानी अल्टरनेटिंग करंट अथवा वोल्टेज के किसी भी पल का मान क्या कहलाता है। किसी भी पल यानी किसी भी क्षण का मान क्या कहलाता है। देखो जैसे ये है, हम बोल दें कि इस वाला क्षण, क्योंकि टाइमिंग टाइम के साथ बढ़ रहा है ना, तो इस वाले पल का क्या वैल्यू होगी या फिर इस वाले क्षण की क्या वैल्यू होगी या इस वाले क्षण की क्या वैल्यू होगी। तो किसी इंस्टेंट या किसी क्षण भर की बात करते हैं, यानी बोल दे कि ये बताओ कि 0.2 सेकेंड पे मान लो पूरी साइकिल एक सेकेंड की है, और हम बोलते कि बताओ 0.2 सेकेंड पे कौन सा वोल्टेज का क्या मान रहा होगा या धारा का क्या मान रहा होगा। तो ऐसे वैल्यू को हम क्या बोलते हैं सर, ऐसे वैल्यू को बोलते हैं तात्कालिक मान। क्या बोलते हैं? तात्कालिक मान। और समीकरण की बात करें तो कैसे दिखाते हैं, तो समीकरण लिखते हैं तात्कालिक मान के लिए। अगर वी एम की बात करते हैं तो वी आई बराबर वी एम साइन ओमेगा टी। ये जो वैल्यू होती है तात्क्षणिक मान के लिए होती है, ठीक है, तत्कालिक मान के लिए होती है, इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा, तात्कालिक मान, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रायः सभी विद्युत मापक यंत्र एसी किस मान को दर्शाता है। देखो अधिकतर जितने भी एसी टाइप के इंस्ट्रूमेंट हैं, अधिकतर क्या लगभग होते ही हैं, जितने भी एसी टाइप के इंस्ट्रूमेंट हैं यानी जो केवल एसी पे ऑपरेट होते हैं, जो केवल एसी पे कार्य करते हैं, वो सारे ही क्या मापते हैं सर, आरएमएस वैल्यू को मापते हैं। क्या मापते हैं? आरएमएस वैल्यू को मापते हैं। इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। सारे किसको मापते हैं सर? आरएमएस वैल्यू को मापते हैं, सही है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा है कि गणनाओं में एसी का कौन सा मान प्रयोग किया जाता है। ठीक है, गणनाओं में अगर एसी की बोले तो एसी का सदैव हम आरएमएस मान का प्रयोग करते हैं। देखो याद रखना, जैसे डीसी है, ध्यान समझना क्या करना चाह रहे हैं, एक डीसी है और एक एसी है। ठीक है, तो डीसी मान लो कि पाँच वोल्ट पर दो जूल की ऊर्जा दे रहा है। ठीक है, पाँच वोल्ट पर दो जूल की ऊर्जा दे रहा है, तो हम ये कहेंगे कि ये बताओ अगर एसी का वो कौन सा वैल्यू वोल्टेज की वैल्यू होगी जिस पे एसी भी दो जूल की ऊर्जा दे, तो कौन सा मान होगा? तो सर वो होता है आरएमएस मान होता है। वो आरएमएस मान होता है जिस पे आर हमारा एसी भी क्या देगा, दो जूल का ऊर्जा देगा। अब ये वोल्टेज कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी दे सकता है, क्योंकि हमको पता है कि वी एम बराबर कितना होता है, वी आर एम एस बराबर वी एम बटा रूट टू होता है। ठीक है, तो यह कौन सा मान देता है, तो जो हमारा देता है एसी का प्रयोग करके हमेशा आर एम एस मान देता है। ठीक है, कौन सा मान प्रयोग किया जाता है, तो sir R M S root mean square यानी वर्ग मूल माध्य मान का प्रयोग किया जाता है। सही है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रत्यावर्ती राशि के एक आरएमएस तथा औसत मान का एवरेज क्या, सॉरी औसत मान को अनुपात क्या कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है औसत यानी आरएमएस और एवरेज मान का औसत क्या कहलाता है, यानी रेशियो अनुपात क्या कहलाता है। तो हमको पता है कि एक होता है फॉर्म फैक्टर, एक होता है sir form factor, form factor, form factor बराबर क्या होता है सर, आरएमएस बटा एवरेज वैल्यू। ठीक है, आरएमएस मान बटे एवरेज मान का औसत क्या कहलाता है, फॉर्म फैक्टर कहलाता है, जिसको हम क्या कहते हैं तो इसको हम आकृ-, आकृति गुणांक भी कहते हैं, आकृति गुणांक भी कहते हैं। इसकी वैल्यू देखें तो कितनी होती है, वन पॉइंट, इसकी वैल्यू की गणना करें तो सर इसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट वन वन। ठीक है, क्या होती है वन पॉइंट वन वन, किसके लिए, साइनसोइडल वेव के लिए। ठीक है, जवक्रीय तरंग के लिए, ये चीज़ याद रखनी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि दो प्रत्यावर्ती राशियों के बीच के अंतर नब्बे डिग्री हो तो क्या कहलाती है। अच्छा, दो प्रत्यावर्ती राशि है, मान लो तो ये आई है, इसको मान लेते हैं ये प्रत्यावर्ती राशि आई है, ये प्रत्यावर्ती राशि वी है। ठीक है, या फिर ये आई आई भी हो सकता है, वी वी भी हो, वी वी भी हो सकता है। तो अगर इसके बीच का कालांतर अगर नब्बे डिग्री बनता है तो या तो इसको ऑर्थोगोनल कहते हैं, या फिर समकोण बोलते हैं, या फिर सर इसको क्या बोलते हैं, क्वाड्रेचर बोलते हैं। ठीक है, जब नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो इसको क्या बोलते हैं सर जी, क्वाड्रेचर बोलते हैं। एंटीफेज मतलब क्या होता है, दोनों विपरीत दिशा में होंगे। ठीक है, इन फेज मतलब दोनों साथ साथ दिशा में होंगे। कालांतर क्या होता है, जीरो होता है, और एंटीफेज में कितना हो जाता है, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाता है। ठीक है, और क्वाड्रेचर में क्या हो जाता है, नब्बे डिग्री। यानी सिंपल देखो तो एंटीफेज मतलब सर ये हो जाता है एक सौ अस्सी डिग्री, इन फेज मतलब जीरो डिग्री, और ये कितना हो जाता है सर, ये नब्बे डिग्री हो जाता है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं वह प्रत्यावर्ती राशि जो दूसरी प्रत्यावर्ती राशि की अपेक्षा बाद में अपने शिखर मान पर पहुंच तो क्या कहलाती है? ठीक है, ध्यान से देखना, ये पहले अपने शिखर मान पे पहुंची और ये बाद में अपने शिखर मान पे पहुंची। देख रहे हो ये बाद में पहुंचा है ना, और ये पहले ही पहुंच गया है। तो अगर ये ऐसा होता, मान लो ये वी है और ये आई है, तो हम कहते हैं कि वी जो हो रहा है लैग कर रहा है, ठीक है, सॉरी वी जो है लीड कर रहा है आई से। देखो ये लीड और लैगिंग की यही परिभाषा है कि जो पहले अपने शिखर मान को प्राप्त कर ले वो हमेशा लीडिंग होता है। तो यहाँ पे देख रहे हो वोल्टेज पहले अपने शिखर मान को लीड कर रहा पा रहा है, बाद में आई पा रहा है, तो वी क्या हो जाएगा, लीड हो जाएगा। यानी पूछा है क्या है, जो अपेक्षा बाद में अपने शिखर मान को ज्ञात करे, जो बाद में ज्ञात अपने मान को प्राप्त करता है उसको क्या बोलते हैं, लैगिंग राशि कहते हैं, और जो पहले प्राप्त करता है उसको लीडिंग राशि कहते हैं। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है। ये देखो ये सारे एसी के सवाल है, इंपॉर्टेंट सेशन है, किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो सेशन पसंद आए तो लाइक कर देना, और वो जो क्वेश्चन पूछे हैं कि क्या तुमको लगता है कि तुम लोग को समझ में नहीं आ रहा या हल्का है या डार्क है, तो रिप्लाई जरूर करना कमेंट में। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध प्रति प्रतिरोधी परिपथ में विद्युत धारा और वोल्टेज क्या होते हैं? शुद्ध प्रतिरोधी की बात होती है तो ध्यान से देखना, वी और आई क्या होते हैं, समान फेज में होते हैं, यानी कलांतर इनकी कितनी हो जाती है, फाई की वैल्यू जीरो हो जाती है। पावर फैक्टर की बात करें तो कितनी हो जाती है सर, इकाई हो जाती है। ठीक है, पावर फैक्टर इकाई हो जाती है। क्यों? क्योंकि V I cos phi, cos zero की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, इसलिए पावर फैक्टर इकाई हो जाता है। तो क्या होते हैं सर, एक ही कला में रहते हैं। ठीक है, एक ही कला में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। धारा को प्रत्यावर्ती कहते हैं जब क्या हो, धारा व माप, धारा व माप दिशा के साथ बदलती है। ये तो इजी क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा जल्दी करेंगे। जो इजी क्वेश्चन होगा जल्दी करेंगे, जो थोड़ा टाइम लगेगा उसको समझा करेंगे। ठीक है, चलो ये तो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, डीसी कब कहते हैं? जब धारा की दिशा समय के साथ बदलती है, या धारा की माप समय के साथ बदलती है, या फिर माप समय के साथ समान ही रहती है, या फिर धारा की माप और दिशा समान के साथ परिवर्तित होती है। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी परिमाण नहीं बदलता, और परिमाण नहीं बदलेगा तो इसका मतलब दिशा भी नहीं बदल रहा है। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। भारत में ऐसी आवृत्ति कितनी है सर? पचास हर्ट्ज होती है।
सही है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। मशीन की आवृत्ति किस पर निर्भर करती है? मशीन की आवृत्ति किस पर निर्भर करती है? मशीन की आवृत्ति बात करें तो देखो क्या होता है, फॉर्मूला होता है एन एस बराबर one twenty F upon P. तो एफ बराबर कर देंगे तो कितना हो जाएगा, N S into P upon one twenty. क्या दिया है, कहीं रेटिंग की बात हुई है? नहीं सर जी, रेटिंग की बात नहीं। सब अप, सप्लाई की प्रकृति पर बोला है? नहीं सर जी। ध्रुवों के आकार पे? नहीं सर जी। ध्रुवों के जोड़ों पर निर्भर करता है कि ध्रुव का जोड़ मतलब कितने नंबर ऑफ पोल है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वोल्टेज और धारा के बीच के कोण को क्या कहते हैं? कलांतर कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। वोल्टेज और धारा के बीच के अंतर को क्या बोलते हैं? कलांतर कहते हैं। ठीक है, कला अंतर। नेक्स्ट देखते हैं, इसी के हिसाब से डिसाइड करते हैं कि लीडिंग होगा कि लैगिंग होगा। यदि दो प्रत्यावर्ती परिणाम के कोणों के यदि दो प्रत्यावर्ती परिमाणों परिणामों के बीच कोण हो तो इन दो प्रत्यावर्ती परिणामों को कहा जाता है। देखो समझ में नहीं आया कि बीच क्या कोण हो, अगर जीरो कोण होगा तो इनफेज हो जाएगा, ठीक है, 180 डिग्री होगा तो आउट ऑफ फेज होगा, या फिर जीरो के अलावा और कुछ भी होगा तो आउट ऑफ फेज हो जाएगा। तो अगर इस, इसको लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, इसको हम, हम बना दे रहे हैं क्वेश्चन के बीच जीरो कोण हो तो देखो जब जीरो कोण होता है तो क्या हो जाता है सर, इनफेज हो जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया है कि आरएमएस और औसत मान का अनुपात क्या होता है। आरएमएस और औसत मान का अंतर भी तो पता है ना, आकृति गुणांक होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, इसको एक बार करा दिए इसलिए जल्दी। अधिकतम मान और आरएमएस मान का अंतर क्या कहलाता है? एक चीज़ होती है जिसको बोलते हैं चरम गुणांक, पीक फैक्टर या फिर शिखर गुणांक, कुछ भी बोलो। तो पीक फैक्टर का फॉर्मूला होता है, पीक फैक्टर का फॉर्मूला होता है maximum value upon RMS value. ठीक है, ये क्या कहलाता है हमारा शिखर गुणांक कहलाता है। ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी होती है अगर साइनसोइडल की बात करते हैं तो 1.41 होती है इसकी वैल्यू। ठीक है, तो ये होता क्या है इसका अनुपात सर, होता है शिखर गुणांक। ठीक है, चलो पावर फैक्टर की बात करेंगे तो कितना हो जाता है, पावर फैक्टर मिलेंगे तो सर हो जाता है आर बाई जेड। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
दो प्रत्यावर्ती परिणाम कैसे जोड़े जाते हैं? दो प्रत्यावर्ती परिणाम हमेशा कैसे जोड़े जाते हैं सर जी? वेक्टर के रूप में। वेक्टर यानी सदिश योग में जोड़े जाते हैं। किसमें? हमेशा सदैव सदिश योग में। तुम हमेशा देखे होगे जब एसी पढ़ते हो तो ये वी होता है, ये आई हो जाता है, तो ये जेड हो जाता है, फलाना ढिमकाना हमेशा वेक्टर दिखा के निकालते हो, ठीक है। तो क्या होता है, हमेशा सदिश रूप में ही निकाला जाता है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, एसी को किसके द्वारा आसानी से घटाया या बढ़ाया जा सकता है? तो एसी को आसानी से ट्रांसफार्मर द्वारा घटाया या बढ़ाया जा सकता है। बेसिकली पूछना चाह रहा है कि एसी के एसी एसी में जो वोल्टेज होगा या वो धारा होगा किसके द्वारा आसानी से घटाया बढ़ाया जा सकता है, तो ट्रांसफार्मर द्वारा, ठीक है। इन्वर्टर का काम क्या होता है जी? इन्वर्टर का काम होता है डीसी को एसी में बदलने का काम होता है। कन्वर्टर का क्या होता है? एसी को डीसी में बदलने का काम। रेक्टिफायर का भी काम क्या होता है? एसी से डीसी में बदलने का काम होता है रेक्टिफायर का, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ का शक्ति गुणांक कितनी होती है? अभी बताए थे सर जी, कॉस फाइव यानी जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू वन इकाई हो जाएगी। नेक्स्ट देखो, आरएलसी परिपथ में जब एक्सएल का मान एक्ससी से अधिक हो तो क्या होगा? देखो एक चीज़ बताए थे कि जब एक्सएल का मान एक्ससी के बराबर हो जाता है तो क्या हो जाता है? अनुनादी परिपथ हो जाता है। उसमें क्या हो जाता है? जेड की वैल्यू आर के बराबर हो जाती है, यानी क्या हो जाता है? रेजोनेंस कंडीशन हो जाता है, ठीक है। मगर जब एक्सएल की वैल्यू एक्ससी से ज़्यादा होती है तो यानी यहाँ से साफ साफ देख सकते हो, अगर एक्सएल की वैल्यू एक्ससी से ज़्यादा होगी यानी सर्किट में, यानी जो परिपथ है जिसमें तीनों लगे हुए हैं, फिलहाल तीनों लगे हुए हैं, आर एल सी तीनों लगे हैं, मगर एल की वैल्यू ज़्यादा होने के कारण परिपथ में जो है एल का प्रभाव ज़्यादा दिखेगा। और हमको पता है कि एल का प्रभाव जहाँ ज़्यादा जहाँ होता है वो हमेशा सर्किट कैसा काम करती है, पश्चगामी के रूप में काम करती है। तो पूरी सर्किट कैसी हो जाएगी? पश्चगामी हो जाती है। और अगर कैपेसिटिव आगे होता है तो कैपेसिटर सॉरी लीडिंग हो जाता है, और रेजोनेंस पे इकाई तो होता ही है, ठीक है ना। चलो अगला देखो, निम्न में से किस आवृत्ति की आवृत्ति काल सबसे कम होगा? तो याद रखना जिसकी फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी बराबर कितनी होती है? फ्रिक्वेंसी बराबर एक बटा टी। तो आवृत्ति काल सबसे कम किसकी होगी, यानी ये कम किसकी होगी? जिसकी ये ज़्यादा होगी। तो टाइम जिस उसी का कम होता है जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है। तो फ्रिक्वेंसी किसकी ज़्यादा है? कोई नहीं सर जी, दो सौ, दो सौ मेगा हर्ज वाली फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है, इसलिए उसका आवृत काल भी क्या हो जाएगा? सबसे कम हो जाएगा, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती होता है। सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनुनादी आवृत्ति के देखो क्वेश्चन अच्छे अच्छे हैं तो शेयर और लाइक जरूर बनता है, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी। अनुनादी आवृत्ति पर प्रेरक प्रतिघात का मान निम्नलिखित में से किसके समान होगा? किसके समान होगा जी? रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी बोल रहा है, ठीक है, यानी वह कंडीशन जिसपे, वही कंडीशन है ना जिसपे सर एक्सएल का मान किसके बराबर हो जाता है, एक्सी का। तो ये तो होता पूछा है कि प्रेरक प्रतिघात का मान किसके बराबर हो जाता है, संधारित्र के प्रतिघातों के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। और इसमें क्या हो जाता है सर जी, जेड बराबर हमारा आर हो जाता है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, प्रतिघात की इकाई, ये बहुत जल्दी कराएंगे, ओम होती है, ठीक है, क्या होता है, ओम होता है। नेक्स्ट देखो, धारा का औसत मान उसके आरएमएस मान में से सदैव क्या होता है? तो याद रखना धारा का औसत मान आरएमएस मान से सदैव कितना होता है, कम होता है, क्योंकि जो धारा का औसत मान होता है, एवरेज मान होता है, वो कितना होता है, वीएम का पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स होता है। और यही I R M S का मान देखें तो बहुत लोग देखो इसको सॉल्व करने लग जाएंगे, मगर सॉल्व करना ही नहीं था। वी एम गुणे पॉइंट सेवन जीरो सेवन होता है, तो किसका मान ज़्यादा है जी, आर एम एस का मान ज़्यादा है, एवरेज का मान कम है, क्योंकि ये तो कॉमन है, ये कम गुणा करोगे ये ज़्यादा गुणा है, ठीक है। तो देखो लिखा क्या है, धारा का औसत मान उसके आर एम एस मान से सदैव क्या होता है, कहोगे सर कम होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एसी के लिए संधारित्र द्वारा दिए जाने वाले विरोध को क्या कहते हैं? एसी को जब संधारित्र विरोध करता है तो उसको संधारित्र प्रतिघात कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? संधारित्र प्रतिघात कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक संधारित्र में शक्ति गुणांक का मान क्या होता है? एक संधारित्र में शक्ति गुणांक का मान क्या होता है? तो सर जी संधारित्र में शक्ति गुणांक का मान हमेशा क्या होता है, अग्रगामी होता है। क्या होता है? अग्रगामी होता है, लीडिंग होता है, ठीक है, क्योंकि कैपेसिटर आ गया। अगला क्वेश्चन है देखो, लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज के बराबर किस प्रकार के संयोजन में होती है? यानी वो ये कहना चाह रहा है कि ये बताओ वी एल बराबर वी पी एच किस में होता है? तो सर वी एल बराबर वी पी एच हमारा किस में होता है सर? डेल्टा में होता है, ठीक है। डेल्टा में वी एल बराबर वी पी एच होता है और I L बराबर root three I P H हो जाता है, यही होता है ना। और यही स्टार की बात करेंगे तो स्टार में I L बराबर I P H हो जाता है और वी एल बराबर root three V P H हो जाता है। तो ये सब चीज़ें याद रखनी है, सही है ना, अधिकतर पूछे जाते हैं सवाल एग्जामों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आदर्श वोल्टेज स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध कैसा होना चाहिए? अगर आइडियल वोल्टेज सोर्स है, मान लेते हैं ये आइडियल वोल्टेज सोर्स है, तुमको पता है कि वोल्टेज सोर्स के साथ रेसिस्टर हमेशा सीरीज में लगा होता है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि प्रतिरोध का मान कम से कम हो, क्योंकि इसमें अगर आई बराबर आई भी बराबर I R कराएगा तो ड्रॉप कुछ ना कुछ होगा और हमारे आउटपुट में कम वोल्टेज मिलेगा। तो हम कभी नहीं चाहते हैं कि कुछ वोल्ट यहाँ पे कम हो जाए जिसके कारण आउटपुट में वोल्टेज कम मिले। तो इसका आर का मान कितना चाहते हैं कि आर का मान तो वैसे कम से कम हो, और अगर आदर्श केस में है तो शून्य हो जाए तो और अच्छी बात है। तो क्या चाहते हैं, शून्य हो तो अच्छी बात है, ठीक है, और धारा स्रोत के लिए अनंत चाहते हैं। चलो अगला क्वेश्चन है, परिपथ का शक्ति गुणांक निम्न में से किसको जोड़कर बढ़ाया जा सकता है। देखो एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है कि वो कौन सा अवयव है जिसके कारण हम शक्ति गुणक बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो कैपेसिटर ही एक ऐसा अवयव है जिसको जोड़कर हम चाहें तो कैपेसिटर जोड़ने के कारण सर्किट का पावर फैक्टर इंप्रूव कर सकते हैं। तो संधारित्र एक ऐसा चीज़ है जिसका प्रयोग करके हम चाहें तो परिपथ में शक्ति गुणक को बढ़ा सकते हैं, और कैपेसिटर हमेशा पैरेलल में जोड़ कर बढ़ाते हैं, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं शंट कैपेसिटर। शंटिंग करना पड़ता है। शंट कैपेसिटर का काम क्या होता है, पावर फैक्टर का बढ़ाना। सीरीज कैपेसिटर का नहीं जी, याद रखना। सीरीज कैपेसिटर का काम क्या होता है पता है? सीरीज कैपेसिटर का काम होता है तुम्हारे स्टेबिलिटी बढ़ाने का, स्टेबिलिटी बढ़ाने का, सर्किट की स्टेबिलिटी बढ़ाने का। सीरीज इंडक्टर का काम होता है शॉर्ट सर्किट करंट को लिमिट करने का। शंट का इंडक्टर का काम होता है क्या, फेरांटी इफेक्ट कम करने का, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें याद रखना। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या है, वही दोबारा क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो देखो आज का क्वेश्चन देखे होगे, आई होप समझ में आया होगा, और कैसे क्वेश्चन है वो तुमको सारी समझ में आया होगा, ठीक है। एक देखो क्वेश्चन पूछा था, उसको आज डिस्कस कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा था कि ये बताओ कि आई की वैल्यू, आई दिया हुआ था ऐसे, आई इंस्टेंटेनियस बराबर I am sine छः सौ अट्ठाईस टी करके दिया था, ठीक है। तो बोले था, बोला था कि बताओ इस तरंग का जो है फ्रिक्वेंसी कितना होगी। ए दिया था पच्चीस हर्ट्ज, बी दिया था पचास हर्ट्ज, सी दिया था सौ हर्ट्ज और डी दिया था पचहत्तर हर्ट्ज। क्या आंसर इसका होगा? तो देखो इसका आंसर क्या होगा सर, इसका आंसर होगा पचास हर्ट्ज। क्यों पचास हर्ट्ज होगा? देखो सॉरी इसका होगा सर सौ हर्ट्ज। क्यों सौ हर्ट्ज होगा? देखो क्योंकि हमको पता है कि सर जी ओमेगा टी बराबर यही होता है ना, sine omega T, sine omega T होता है ना स्टैंडर्ड फार्मूला। तो ओमेगा की वैल्यू कितनी दी हुई है, ओमेगा टी। ओमेगा टी बराबर किसके है, छः सौ अट्ठाईस टी के बराबर है, कोई दिक्कत नहीं। टी से टी कट गया और ओमेगा की वैल्यू हमको पता है कितनी होती है, टू पाई एफ बराबर छः सौ अट्ठाईस निकल के आ गया। एफ निकालना चाहते हैं तो एफ बराबर कितना हो जाएगा, <clears throat> छः सौ अट्ठाईस, ये बट्टे नीचे आ जाएगा ना इसके, तो क्या हो जाएगा दो बड़े तीन पॉइंट वन फोर। इसको गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, सॉरी इसको बराबर का साइन दिखा देते हैं, तो बराबर कितना हो जाएगा छः सौ अट्ठाईस बटे सिक्स पॉइंट टू एट, और जब इसको काटोगे तो किसके बराबर आ जाएगा सौ हर्ट्ज के। तो फ्रिक्वेंसी कितनी हो गई, सौ हर्ट्ज हो गए, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था टेक्निकल हेल्पर एग्जाम में, इसलिए बता दिए। चलो अब तुमको समझ में आ गया कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए, और ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थे, ठीक है। अभी अगले सेशन में इसका न्यूमेरिकल भी सारा कराने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है ना। तो अगर ये सेशन पसंद आया तो बाबू इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पे नए आओगे kumar classes official पे तो इसको सब्सक्राइब कर लेना। और जो तुम लोग से सवाल पूछें कि क्या ये जो फॉन्ट लिखा जा रहा है, क्या तुम लोग को समझने में दिक्कत आ रही है, ये जो पीपीटी बन रहा है कि सजी डार्क है, हल्का है, बड़ा है, छोटा है, जैसा भी कमेंट होगा, जैसा भी तुम लोग को लगेगा रहा होगा कमेंट करना, फिर उसको सुधारने का प्रयास किया जाएगा, नहीं तो ओके है तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much and all the very best.